दोस्तों, एक सरकारी नौकर मैक्सिमम कितने समय के लिए लीव पे रह सकता है, कितने लंबे समय तक वो गायब हो सकता है? और मैं यहाँ पे कुछ दिन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं यहाँ सालों की बात कर रहा हूं। नॉर्मल कर देखा जाए तो सरकारी डिपार्टमेंट में साल में आठ कैजुअल लीव्स मिलती हैं और तीस अर्न लीव्स मिलती हैं, तो टोटल अड़तीस छुट्टी हो गई। थोड़ा बहुत और मिला लो तो पैंतालीस हो गई, मेडिकल मिला लो तो पचपन साठ हो गई, मैक्सिमम इतनी छुट्टी ले सकते हो आप। और ये लेने में भी आपकी हालत खराब हो जाएगी, आपको तरह तरह के अप्रूवल लगते हैं। लेकिन मान लो सालों तक कोई इंडिविजुअल गवर्नमेंट जॉब पे जाए ना, तो उसको कब तक नौकरी पे रखा जाएगा, उसको कब नौकरी से निकाला जा सकता है, इसके क्या नियम कानून है? तो केंद्र की सरकार के अलग नियम कानून है, राज्य की सरकारों के अलग नियम कानून है, केंद्र की सरकार में सिविल सर्विसेज कंडक्ट रूल्स आ जाते हैं और भी बहुत से रूल्स आ जाते हैं। इनफैक्ट केंद्र की सरकार के अलग अलग डिपार्टमेंट में अलग अलग चीजें हो सकती हैं। इस कंटेक्स्ट में एक केस पहुंचा है अभी रिसेंटली Supreme Court में। हुआ यह कि मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के एक ऑफिशियल को 2000 में, 2000 मतलब 2000 ईयर की बात हो रही है यहाँ पे, आज से 22 साल पहले, तो 2000 में नौकरी से निकाल दिया गया। क्यों? क्योंकि वो लगातार 100 दिन से छुट्टी पे था। समझिए, लगातार 100 दिन से ज्यादा वो अनऑथराइज्ड लीव पे था, तो उसको नौकरी से निकाल दिया गया। केस उसके ऊपर क्या बना कि यार ये जो एम्प्लॉय है ये रेगुलर ऑफेंडर है, कभी भी बिना बताए गायब हो जाता है, कभी 20 दिन गायब हो जाता है, कभी 40 दिन गायब हो जाता है, फिर दो दिन आता है, फिर 50 दिन गायब हो गया, फिर चार दिन आया, फिर 60 दिन गायब हो गया, फिर 100 दिन से ज्यादा गायब हुआ तो उसको निकाल दिया गया। ये केस हाईकोर्ट में पहुंचा। हाईकोर्ट ने बोला कि नहीं भाई आप ऐसे निकाल नहीं सकते, गलत बात है। ये 2000 में निकाला गया इसको नौकरी से। फाइनली केस Supreme Court में पहुंचा। Supreme Court ने बोला कि यार अनऑथराइज्ड एब्सेंस के लिए आप एक सरकारी नौकर को पूरी तरीके से बर्खास्त कर दो, ये देखिए सही नहीं है। ऐसा Supreme Court का यहाँ पे व्यू पॉइंट है। सोचिए नौकरी से 2000 में निकाला गया है और फाइनल जजमेंट Supreme Court का 2022 में आ रहा है। तो मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने इस पर्टिकुलर सरकारी नौकर को छुट्टी होने की वजह से, 100 दिन से ज्यादा छुट्टी होने की वजह से पूरा नौकरी से ही निकाल दिया। Supreme Court ने बोला ये व्यू बहुत ज्यादा हॉर्श है, ये व्यू बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, इतना स्ट्रांग व्यू लेना सिविल जॉब्स में जरूरी नहीं है। अब ध्यान से सुनिएगा, सिविल जॉब्स में जरूरी नहीं है। अगर आप पैरामिलिट्री फोर्सेज में हो, अगर आप आर्मी में हो, नेवी में हो, एयरफोर्स में हो, अगर आप पुलिस में हो, तो भैया आपको निकाल दिया जाएगा, क्योंकि ये एसेंशियल सर्विसेज है। अगर इसमें से आप गायब हो गए तो काम बंद हो जाएगा। तो Supreme Court ने बोला कि ये जो नौकरी से निकालने वाला आदेश है ये हम सही मानते अगर ये इंडिविजुअल किसी डिफेंस सर्विस में होता, मिलिट्री में होता, आपका पैरामिलिट्री फोर्सेस में होता, सीएपीएफ में होता या पुलिस में होता, तो हम इसको निकाल देते। लेकिन सिविल जॉब वाले इंडिविजुअल को सिर्फ अनऑथराइज्ड एब्सेंस के लिए आप नौकरी से निकाल दो, ये गलत है। अब ऑब्वियस सी बात है, इस पर्टिकुलर इंडिविजुअल को वापस नौकरी पे नहीं रखा Supreme Court ने। Supreme Court ने नौकरी पे इसलिए नहीं रखा क्योंकि 2000 में निकाला गया था, अब 2022 चल रहा है, 22 साल हो चुके हैं निकाले हुए। तो Supreme Court ने बोला कि भाई जो कंपलसरी रिटायरमेंट के बेनिफिट्स वगैरह आप देखते हो एम्प्लॉय को, वो आप दो विद इंटरेस्ट। बट हाँ, ओवरऑल ये प्रेसिडेंस कि यहाँ भाई एक इंडिविजुअल कुछ समय तक गायब हो गया अनऑथराइज्ड एब्सेंस, अब वो कुछ समय की परिभाषा मैं थोड़ी देर में आपको बताता हूं।
तो अगर अनऑथराइज्ड एब्सेंस के लिए एक टाइम लिमिट से ज्यादा इंडिविजुअल गायब हो गया डिपार्टमेंट से, तो क्या उसको नौकरी से निकाला जा सकता? Supreme Court ने बोला नहीं निकाला जाना सही नहीं है। अब सवाल यहाँ पे उठता है कि सर इसका क्या कोई नियम कानून है क्या? क्योंकि नियम कानून के हिसाब से चीजें होनी चाहिए। तो इसके लिए मैं आपको लेके चलता हूं, एक फाइल नंबर है 2101108 2013 एस्टैब्लिशमेंट ऑर्डर है, Government of India, Ministry of Personnel Public Grievances and Pensions का, Department of Personnel and Training. Department of Personnel and Training ही सारे आईएएस वगैरह के पोस्टिंग ऑर्डर्स वगैरह निकालता है। तो Department of Personnel and Training DOPT के इस पर्टिकुलर सर्कुलर के हिसाब से पहला क्वेश्चन देखिए, What is the maximum period of leave of any kind which can be allowed to a government servant? मतलब कितने लंबे समय तक एक गवर्नमेंट सर्वेंट छुट्टी पर रह सकता है? तो देखिए आंसर क्या लिखा है, According to rule 12 clause 1, no government servant shall be granted leave of any kind for a continuous period of 5 years. Normally, absence from duty with or without leave for a continuous period of exceeding 5 years other than on foreign services implies that such government servant has deemed to have resigned from government service. मतलब कि किसी भी प्रकार की लीव अगर आपको दी जा रही है, कंबाइंड लीव 5 साल से ज्यादा की नहीं हो सकती। जब भी आप किसी केंद्र सरकार के डिपार्टमेंट में जाके काम करोगे ना, और आप सोचोगे कि यार मैं पढ़ने के लिए छुट्टी ले लूं, तो आपको एक ही बात बोला जाएगा कि आपको 5 साल से पहले नहीं निकाला जाएगा। वो 5 साल से पहले क्यों नहीं निकाला जाएगा, वो कहां लिखा है, वो यहां लिखा हुआ है। लेकिन एक कैच है यहां पे, ये एक इंडिकेटिव नियम कानून है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपका डिपार्टमेंट आपके खिलाफ एक्शन नहीं ले सकता, आपका डिपार्टमेंट आपके खिलाफ एक्शन ले सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप रिसेंटली देखें तो एक वुमेन आईपीएस ऑफिसर है उत्तर प्रदेश की, ये 2020 से अनऑथराइज्ड एब्सेंस पे है। पता चला ये लंदन में, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी, women IPS officer suspended for absence. ये उत्तर प्रदेश सरकार में आईपीएस है, लेकिन ऑब्वियसली बात है डीओपीटी के अंदर आती है, तो उनके रूल्स और conditions of service DOPT decide करता है। तनख्वाह भले उत्तर प्रदेश की सरकार दी रही, तो ये 2020 से लंदन में अनऑथराइज्ड एब्सेंस में चली गई थी, तो इनको अभी के लिए सस्पेंड किया गया, सस्पेंड किया गया है, ठीक है ना, डिसमिस नहीं किया गया। 5 साल अगर बीत गए, समझिएगा, 5 साल अगर आपके बीत गए तो आपको डिसमिस किया जा सकता है सर्विस से। मतलब बेसिकली फॉर एग्जांपल, अगर आप जो 1 जनवरी 2021 को सर्विस से गायब हो जाते हो, तो 1 जनवरी 2026 को सरकार लीगली आप कह लो इंटाइटल्ड हो जाएगी आपको नौकरी से निकालने के लिए। बट इसका मतलब ये नहीं है कि पहले नहीं निकाल सकती। अगर आपका डिपार्टमेंट आपके खिलाफ एक्शन लेने पे ऊपर आ जाता है, फाइल पुटअप हो जाती है और ओवरऑल फाइल पे प्रपोजल आ जाता है कि हाँ भाई ये इंडिविजुअल बिना बताए 1 साल से नहीं आ रहा या 2 साल से नहीं आ रहा, सोचो ये मिनिस्ट्री ऑफ माइंस वाला तो 100 दिन से नहीं आ रहा था, इसको अभी निकाल दिया गया। तो नियम कानून के हिसाब से आपको जो मैक्सिमम लीव दी जा सकती है डिपार्टमेंट की तरफ से वो 5 साल है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप गायब हो गए तो 5 साल तक आपकी नौकरी सिक्योर है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप 100 दिन से ज्यादा गायब हुए, छह, 200 दिन से ज्यादा गायब हुए, 1 साल गायब हुए, अगर आपके डिपार्टमेंटल हेड का दिमाग फिर गया वो आपको पहले भी निकाल सकता है। तो गवर्नमेंट जॉब में जो आपका अपॉइंटमेंट होता है उसमें क्या नियम कानून है कि भाई जिस अथॉरिटी ने आपको अपॉइंट किया है कम से कम उस लेवल की अथॉरिटी आपको निकाले।
तो मान लीजिए कि गवर्नर के लेवल पे, गवर्नर के साइन से आपका अपॉइंटमेंट हुआ है, तो मान लीजिए स्टेट पीसीएस का एग्जाम देते हो और आप एसडीएम वगैरह बन जाते हो, तो गवर्नर के साइन से आपका अपॉइंटमेंट होगा। तो जब आपको निकालना होगा ना तो भी गवर्नर की परमिशन लगेगी आपको निकालने के लिए। तो जो अथॉरिटी आपको अपॉइंटमेंट देती है उसी लेवल की अथॉरिटी ही आपको नौकरी से हटा सकती है। तो उस लेवल की अथॉरिटी को लगा कि हाँ भाई 100 दिन बाद, 200 दिन बाद, 300 दिन बाद आपने नियम कानूनों को वायलेट कर दिया, आपको नौकरी से निकाल देना चाहिए, तो आपको नौकरी से निकाल दिया जाएगा। जब आप कल की डेट में मान लो आईपीएस बन जाते हो या मान लो आईआरएस बन जाते हो या किसी और सर्विस में जाते हो, इंडियन डिफेंस अकाउंट सर्विसेज में जाते हो, तो जो लोग आईआरएस या आईडीएस वगैरह बनते हैं उनका क्या मूड होता है कि यार यूपीएससी में आईएएस की एक बार तैयारी और कर लेते हैं। तो वो लोग कभी अपने डिपार्टमेंट से 2 साल की you know education leave ले लेते हैं। वो डिपेंड करता है डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट, उनका हेड ऑफ डिपार्टमेंट दे दे लीव तो वो ले लेंगे, नहीं दी तो कोई बात नहीं, नहीं मिली। तो लीव मैटर के कंटेक्स्ट में ये जो न्यूज निकल के आई थी इसके बारे में मुझे लगा कि मुझे आपके साथ थोड़ी बहुत बात करनी चाहिए, ठीक है ना। Supreme Court का यहाँ पे क्या स्टैंड है कि भाई अनऑथराइज्ड स्टाफ की वजह से सिविल जॉब्स में काम करने वाले लोगों को अगर आप नौकरी से ही निकाल दो तो वो यहाँ पे सही नहीं है। ये Supreme Court का यहाँ पे स्टैंड है। I hope आपको यूजफुल लगा होगा, कुछ मजा आया होगा इस लेक्चर को सुनने में। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ लेक्चर को शेयर करें। Have a great difference, good bye.